हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? मैं सरबजीत आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक पोंचे का डिज़ाइन। तो चलिए ना टाइम ख़राब करते हुए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हम तीन तीन इंच का पहले गैप बना लेते हैं। ये जो पोंचे की चौड़ाई मैंने रखी है सवा दो इंच के करीब रखी है। पोंचे की चौड़ाई आप, आप, आप अपने हिसाब से रख सकते हो। यहाँ पे हम तीन तीन इंच का एक निशान नीचे लगा लेते हैं। इस तरह ऊपर भी लगा लेना है बिल्कुल सामने इसके। और ये जो पोंचे का डिज़ाइन है बहुत ही परफेक्ट बनता है, बहुत ही सुंदर लगता है बना हुआ। तो यहाँ पे अब एक साइड से हम इसे सिलना शुरू करेंगे। किसी भी एक साइड से आप सिलना शुरू कीजिए, यहाँ तक आइए निशान तक, इस निशान तक आ जाना है और थोड़ा सा गैप रखना है, बिल्कुल जोड़ना नहीं है। थोड़ा सा दो पॉइंट का गैप रखेंगे और इस साइड भी हम थोड़ा सा गैप रखेंगे। मतलब आपने लाइन के साथ जोड़ना नहीं है, बस थोड़ा सा छोड़कर ही इसको स्टिच को रोक लेना है और फिर दूसरी साइड कर लेंगे। इसी तरह हमने पूरे पोंचे में पहले इसको सिलाई को लगा लेना है। ये गैप क्यों रखा है वो आपको अभी पता चल जाएगा, क्योंकि इस सिलाई को हमने आगे जब डबल करना है तो हमें गैप चाहिए होता है। तो यहाँ पे अब इसे हम टर्न करेंगे, थोड़ा सा गैप रखेंगे एक पैर का और सिलाई को हम इसके साथ साथ लेकर आएंगे। इस तरह आपने इसके साथ साथ लेकर आना है। आप देखिए यहाँ पे थोड़ी जगह बनेगी और फिर इसके अंदर हमने स्क्रोल भरना होता है। पोंचे के डिज़ाइन आपके साथ मैं शेयर करूँगी अभी काफ़ी सारे। तो यहाँ पे ये जो डिज़ाइन है बहुत ही इजी है बनाना और बहुत ही परफेक्ट बनता है। आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब देखिए इस तरह हमने सिलाई नीचे लगा ली है। इसी तरह हमने इसके ऊपर भी एक सिलाई लगा लेनी है। ऊपर वाली साइड में भी हम सेम इसी तरह स्टिच कर लेंगे घुमा के सिलाई को। इस तरह देखिए लगी है ये सिलाई। अब टर्न करेंगे, अब दूसरी साइड भी सिलाई लगा लेंगे। अब अंदर वाली साइड लगानी है। गैप इतना ही रखेंगे, जितना गैप आपने इसमें रखा है उतना ही गैप रख के इसे सिलिएगा। अब सिलाई लगाने के बाद हमने इसके अंदर स्क्रॉल भरना है। ये देखिए इस तरह हम स्क्रॉल भरेंगे और मैं आपको बिल्कुल क्लोज करके दिखा रही हूँ। स्क्रॉल हम थोड़ा बारीक भर रहे हैं, आप अपनी पसंद के हिसाब से इस तरह भर सकते हैं। दोनों हिस्सों में हमने बराबर स्क्रॉल भरना है। तो इसी तरह हम इसे फिनिश कर लेंगे। अब दूसरी साइड में भी हमने सेम इसी तरह स्क्रॉल भर लेना है। अब लीजिए स्क्रॉल भरने के बाद अब सिलाई को हम थोड़ा सा ऊपर से घुमा कर लाएंगे और यहाँ पे कॉर्नर पे लेकर आते हैं इस तरह। ये देखिए सिलाई को हमने घुमा कर लाया है और थोड़ा सा सीधा सिलेंगे इस तरह और फिर इसे टर्न कर लेंगे। दो पैर की सिलाई लगानी है, फिर इसे दोबारा से नीचे लेकर आएंगे कॉर्नर पे, फिर हम इसे एक बार फिर से सीधा सिलेंगे इस तरह।
ऊपर तक आना है और अब हम इसे थोड़ा सा दो पैर फिर चलाएंगे और फिर नीचे की तरफ आकर इसे मिला देंगे। इस तरह हमने तीन बार करना है। ये देखिए, ये जो डिज़ाइन बनता है बहुत ही परफेक्ट बनता है और सुंदर लगता है देखने में। पोंचे की जो लुक है वो बहुत अच्छी आ जाती है। अब इसे यहाँ पे हमने तीन बार कर लिया है और अब सिलाई को हम इस तरह घुमाकर फिर दोबारा से घुमाकर लेकर आएंगे ऊपर तक। अब सिलाई को हमने फिर दोबारा से उसी कॉर्नर पे लेकर आना है और इसी तरह सेम हमने जैसे उधर किया है उधर इस, इस तरफ भी इसी तरह कर लेंगे। आज ये जो पोंचे का डिज़ाइन है मैंने बनाया था किसी का, उनको बहुत पसंद आया है, तो इसलिए फिर मैंने सोचा कि आपके साथ मैं शेयर कर दूं। और आपको अगर वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और आगे हम बहुत सारे डिज़ाइन लेकर आएंगे। अगर आपको कोई डिज़ाइन चाहिए होता है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं नीचे, हम उसे वीडियो बनाने की कोशिश पूरी करेंगे उसके डिज़ाइन के ऊपर। अब लीजिए ये डिज़ाइन इस तरह हमने दोनों पोंचा में दोनों साइड बना लेना है, तब बनाकर फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो लीजिए poncha हमारा बनकर तैयार हो गया है, बहुत ही परफेक्ट बना है और फिनिशिंग बहुत अच्छी आई है और देखने में ये बहुत सुंदर लग रहा है। अगर आपको वीडियो पसंद है, दोबारा से बोल रही हूँ, लाइक कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और इसी तरह बने रहिए। बहुत सारे डिज़ाइन हैं जो हमने आपके साथ अब शेयर करने हैं। आपको वीडियो पसंद है तो लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।